हरे कृष्णा, राधे राधे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि निर्जला एकादशी, जिसे भीमसेनी एकादशी भी कहा जाता है, निर्जल ग्यारस भी कहा जाता है, इसकी पूजा में हमें क्या-क्या पूजन सामग्री की आवश्यकता होती है। ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को निर्जला एकादशी के रूप में मनाते हैं। इसे भीमसेनी एकादशी या फिर भीम एकादशी भी कहते हैं। इस एकादशी के व्रत से साल में पड़ने वाली सभी एकादशी के व्रतों का लाभ और पुण्य प्राप्त हो जाता है। तो वर्ष की बहुत बड़ी ये एकादशी मानी जाती है। तो देखिए, एकादशी पूजन में हमें सबसे पहले एक चौकी चाहिए। चौकी के ऊपर बिछाने के लिए आप पीले रंग का वस्त्र लें और ये पूजा आप अपने घर के मंदिर में पूजा स्थल पे भी कर सकते हैं या फिर वहाँ पर पास में एक चौकी लगा करके भी कर सकते हैं। साथ में विष्णु भगवान की कोई प्रतिमा हो तो बहुत अच्छा है। आप लड्डू गोपाल जी, ठाकुर जी, जिन विष्णु भगवान के जिन स्वरूप की आप सेवा करते हैं उन्हें भी आप पूजा में रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लक्ष्मी जी, ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों इस फोटो में है, तो हम इसे पूजा में रख लेंगे। साथ में देखिए पूजा के थाल में हमें क्या-क्या चाहिए। एक हमें धूप चाहिए, एक हमें दीपक चाहिए। दीपक इतना बड़ा लें जो पूजा के समय पूरा जलता रहे। गणेश जी हमने यहाँ पर सुपारी से बनाए हैं, आपके पास यदि उनकी छोटी सी मूर्ति हो तो वो भी ले सकते हैं। हल्दी, कुमकुम, अक्षत और यहाँ पर चौकटा ले लेंगे। यहाँ पर देखिए तिल लेंगे, अक्षत की जगह पर हमें तिल लेने हैं। वस्त्र अर्पित करने के लिए कलावा, जनेऊ भी आप ले सकते हैं। साथ में तुलसी दल का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है भगवान विष्णु के सभी पूजन में। कुछ फूल हो, फूल माला हो, पीला रंग अत्यधिक प्रिय है भगवान को, तो आप पीले रंग के फूलों की माला या फूल ले लें। साथ में अगर आप कपूर से आरती करना चाहते हैं तो आप कपूर भी ले लें, माचिस ले लें। यहाँ पर एकादशी महात्म्य की जो पुस्तक आती है वो भी हम ले लेंगे। और साथ में देखिए कुछ ना कुछ दक्षिणा, आप यहाँ पर अन्न, धन, वस्त्र जो भी चाहे वो दान निकाल सकते हैं। तो ये सब रख लेंगे पूजा के थाल में। इसी के साथ में निर्जला एकादशी के दिन विशेष जो दान माना जाता है वो होता है घड़े का दान करना, जल भर करके। जल का दान महादान माना जाता है इस दिन। तो यहाँ पर एक घड़ा छोटा बड़ा जैसा चाहे वैसा घड़ा ले सकते हैं और इस तरीके का ढक्कन उस पर आप रख करके ज़रूर दें। तो मटका ज़रूर दान किया जाता है। साथ में कुछ मीठा, देखिए शरबत दान करने का विशेष महत्व होता है। जगह जगह शरबत के भंडारे लगते हैं, तो कुछ ना कुछ चीनी, गुड़, शक्कर, खांड जो हो वो आप ज़रूर दान करें। पीला रंग का वस्त्र आप सवा मीटर, सवा पाँच मीटर आप ऐसे सूती वस्त्र हो या फिर आप चाहे तो पैंट शर्ट, पैरावनी, कुर्ते पजामे के का वस्त्र भी दान कर सकते हैं। साथ में खरबूजा दान करने का इस दिन बहुत ही महत्व होता है। ऋतुफल जितने भी आते हैं वो आप दान कर सकते हैं। खरबूजे के साथ में आप आम दान कर सकते हैं, केले, पीले रंग के जो फल होते हैं भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय होते हैं, तो वो सब आप जितने चाहें उतने दान कर सकते हैं। खीरा, ककड़ी। और इसी के साथ में देखिए यहाँ पर बीजना, जिसे हम पंखा हाथ से झलने वाला पंखा होता है ना, उसका दान भी बहुत ही महादान माना जाता है। तो इसे भी हम पूजा में अवश्य रखेंगे। अपनी सामर्थ्य के अनुसार आप दान अवश्य करें। जो भी गर्मी से राहत देने वाली वस्तु है ना, उनका दान अवश्य करें। इस तरीके से ऋतुफल जितने भी आते हैं सबको आप पूजा में अवश्य भगवान को भोग लगा करके उसे प्रसाद के रूप में वितरित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये मुख्य मुख्य सामग्री मैंने आपको बताई है। और देखिए यहाँ पर जो घड़ा हम दान करते हैं वो जल से भर करके ही रखते हैं। अगर आप यहाँ पर कलश की स्थापना करना चाहते हैं तो उससे संबंधित भी सामग्री आप ले सकते हैं। एक आप कलश ले लेंगे, कलश के अंदर डालने के लिए लौंग इलायची सिक्का सुपारी हल्दी की गांठ और पंच पल्लव ले लेंगे और उसके ऊपर जलाने के लिए दीपक या नारियल आप रख लेंगे पीले वस्त्र में लपेट करके। चाहे तो आप हवन से संबंधित सामग्री भी यहाँ पे आप रख सकते हैं। आज के दिन आप हवन भी कर सकते हैं। तो ये सब सामग्री हमें निर्जल एकादशी के व्रत पूजन में चाहिए होती है। फ्रेंड्स, निर्जल एकादशी का पूजन कैसे किया जाता है इसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पे कई बार पहले भी आ चुका है और आने वाले समय में भी आपको वीडियो मिल जाएगा। यदि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय आप अवश्य लिखें। फ्रेंड्स, मिलते हैं कोई वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।